नमस्कार, आप देख रहे हैं The News आपके साथ मैं सृष्टि मिश्रा। इस वक्त की सबसे बड़ी खबर सामने आ रही है, aam aadmi party के राज्यसभा सांसद Sanjay Singh, जिसके ऊपर ED ने शिकंजा कसा था, अब ब्रेकिंग News, Sanjay Singh को गिरफ्तार कर लिया गया है और इस बार अब आईएनडीआईए गठबंधन में इससे हड़कंप मच गई है। Sanjay Singh से 10 घंटे की ED ने पूछताछ की है। आज ही सुबह में उनके आवास पर छापेमारी हुई, उनके आवास के बगल में ही उनका कार्यालय है, कार्यालय से लैपटॉप लिए गए, Sanjay Singh के घर की तलाशी ली गई। 10 घंटे तक ED ने वहां पूछताछ की, ED को सेटिस्फैक्शन नहीं मिला तो अब एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट यानी प्रवर्तन निदेशालय ने aam aadmi party के राज्यसभा सांसद, अपने आप को कट्टर ईमानदार बताने वाले नेता और arvind kejriwal के राइट हैंड Sanjay Singh को गिरफ्तार कर लिया है। अब आपको बता दें, Sanjay Singh किसी काम से यहां पर कल भारत के बाहर भी जाने वाले थे, लेकिन सरकार की तरफ से उन्हें छूट नहीं दी गई और आज तो गिरफ्तारी हो गई। अब एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट उन्हें आगे की कार्रवाई के लिए लेकर जाएगी। यहां पर आपको बता दें, शराब घोटाले में Sanjay Singh की गिरफ्तारी हुई है। जब से दिनेश अरोड़ा मुख्य गवाह बने, चार्ज शीट में Sanjay Singh का नाम, ED को भी कई ऐसे पुख्ता सबूत मिले कि यहां पर Sanjay Singh एक मुख्य आरोपी तथा कथित शराब घोटाले के हो सकते हैं। 26 फरवरी को यहां दिल्ली के पूर्व डिप्टी सीएम Manish Sisodia की गिरफ्तारी हुई थी। 8 महीने से Manish Sisodia जेल में बंद हैं। कोर्ट बरी इसलिए नहीं कर रही Manish Sisodia को कि कोर्ट टिप्पणी कर रही है कि ये बड़े लोग हैं, प्रभावशाली लोग हैं, बाहर जाएंगे तो सबूतों के साथ छेड़छाड़ कर सकते हैं। और अब देखिए, Manish Sisodia अंदर है, सत्येंद्र जैन अंदर है, सत्येंद्र जैन money laundering के केस में, ये सब aam aadmi party के काले चिट्ठे खुलते नजर आ रहे हैं। और 2024 लोकसभा चुनाव से पहले इंडिया गठबंधन में हवा भरने वाले और यहां पर दमखम भरने वाले Sanjay Singh की खुद हवा निकलती दिखाई दे रही है। Arvind Kejriwal के भी माथे पर शिकन होगी। Arvind Kejriwal कह रहे थे कि हमारे नेताओं को, ईमानदार नेताओं को परेशान किया जा रहा है। आपको बता दें, Sanjay Singh की गिरफ्तारी के बाद उनके कार्यालय के बाहर जैसी तस्वीरें हमने देखी, अभी लाइव प्रशासन का चल रहा था, यहां पर देखा जा रहा है कि तमाम aam aadmi party के कार्यकर्ता विरोध प्रदर्शन कर रहे हैं, प्रोटेस्ट कर रहे हैं। यहां पर अडानी के नारे लगाए जा रहे हैं कि अडानी की वजह से पीएम Modi, उनके बचाव की वजह से ये काम कर रहे हैं, देश में मुद्दे नहीं है। पीएम Modi ED के लिए अब ऐसे हो गए हैं कि उनके एक इशारे पर ED कार्रवाई कर देती है। आपको बता दें, आज सुबह से ही नेताओं के बयान का तांता लगा हुआ, जहां पर आपने देखा होगा Sanjay raut भड़क उठे, कहा कि ये तानाशाही है, प्रमोद तिवारी भड़क उठे, कांग्रेस नेता भड़क उठे, कांग्रेस की एक इकाई इसको सपोर्ट कर रही है, एक इकाई सपोर्ट नहीं कर रही है, आला कमान इसके समर्थन में नहीं है। और जबकि कांग्रेस की दिल्ली इकाई ये चाहती है कि aam aadmi party की गिरफ्तारी हो, Arvind Kejriwal भी जल्दी जेल जाएंगे, ऐसा कई बार कांग्रेस नेताओं का कहना हो चुका है। अलका लांबा हो जाए, यहां पर संदीप दीक्षित हो जाए, इसके साथ अजय माकन हो जाए, इन सब नेताओं ने कहा कि aam aadmi party की यही हालिया तस्वीर है। दिल्ली में केवल शराब घोटाला, दिल्ली में हर तरीके से घोटाला, शिक्षा घोटाला, अस्पताल घोटाला, हर तरीके से घोटाला करके kejriwal अब केवल फ्री की रेवड़ी देकर जनता को बेवकूफ बनाने का काम कर रहे थे। लेकिन अंत भला तो सब भला। देखिए दर्शकों, बहुत सारे अहम खुलासे हो सकते हैं। लगातार 10 घंटे की छापेमारी हुई थी, ED ने शिकंजा कसा और वैसे भी Sanjay Singh के ऊपर रडार थी। Sanjay Singh के ऊपर कहा जा रहा था कि वो आज या तो कल गिरफ्तार हो सकते हैं और देखिए आज ही के दिन ED ने उनसे उन्हें गिरफ्तार कर लिया। कहा जा रहा है कि कहीं ना कहीं उस तरीके से Sanjay Singh ने वैसे बयान भी नहीं दिए, उतने राज भी नहीं खोले, लेकिन दिनेश अरोड़ा की गवाही के बाद जिस तरीके से वो मुख्य गवाह बने, इसके साथ आंध्र प्रदेश में कांग्रेस सांसद के बेटे, ये दोनों का मुख्य गवाह बनना Sanjay Singh और पूरी aam aadmi party की मुश्किलों को ये दोनों नेताओं ने बढ़ा दिया, इन दोनों कारोबारियों ने। और देखिए नेताओं की गिरफ्तारी अब हो रही है, आगे आने वाले समय में और भी बड़े नाम आ सकते हैं। इस पर पूरा शिकंजा दिल्ली के मुख्यमंत्री arvind kejriwal के ऊपर है। आपको बता दें, बार बार ये बातें कही जा रही है कि यहां पर बहुत बड़े स्तर का घोटाला किया गया। अगर बातचीत की जाए तो दिनेश अरोड़ा, जो उन्होंने बोला कि मैं मुख्य गवाह बनने के लिए तैयार हूं, आपको बता दें Sanjay Singh ने ही दिनेश अरोड़ा की 5 से 6 बार मुलाकात दिल्ली के पूर्व डिप्टी सीएम Manish Sisodia के कराई थी। आपको जानकर हैरानी होगी, यहां 32 लाख रुपए कैश एक बार दिया जाता है और कुल मिलाकर Manish Sisodia को 82 लाख रुपए मिलते हैं इस शराब घोटाले से। और उसके बाद इस बड़े व्यापक स्तर पर घोटाला होता है, कमीशन को 2% से बढ़ाकर 12% किया जाता है और कई महीनों से यह विवाद चल रहा था, लेकिन आखिरकार Sanjay Singh की गिरफ्तारी हो गई। सीएम आवास में तक मीटिंग हुई है। दिनेश अरोड़ा ने यह राज खोले कि मुख्यमंत्री arvind kejriwal के निवास में भी कई बार मीटिंग्स हो चुकी हैं। Sanjay Singh के कहने पर केवल दिनेश अरोड़ा ने 32 लाख रुपए का चेक जो है Manish Sisodia को दिया था, जो कि 8 महीने से जेल में बंद हैं। और Manish Sisodia से इनकी मुलाकात हुई, Sanjay Singh ने इनकी मुलाकात कराई थी। तो देखिए ये जो लगातार जो बातें जोड़कर दिखाई जा रही है, अब ऐसा लग रहा है कि अब aam aadmi party के जो मेन मुखिया हैं, संयोजक है arvind kejriwal, उनके ऊपर भी शिकंजा जल्दी कसा जा सकता है। हालांकि arvind kejriwal ने हमेशा चालाकी दिखाई है, एक भी विभाग, एक भी हस्ताक्षर उनके नाम पर नहीं होते हैं। और इसी तरीके से देखिए Sanjay Singh का चार्जशीट में नाम आना और धीरे धीरे करके arvind kejriwal को छोड़कर समझिए कि सभी नेता इस केस में फंसते दिखाई दे रहे हैं। ED ने पूरे घर की तलाशी ली, पहले सिसोदिया, अब Sanjay Singh. दिल्ली का शराब घोटाला ये महा घोटाला बन गया, पूरी पार्टी BJP हमलावर। मनजिंदर सिंह सिरसा कह रहे हैं कि ये aam aadmi party ने जो शराब पिलाई पूरी दिल्ली में, अब उसका नुकसान भुगत रही है जनता।
कोस रही थी और जनता के कोसे जाने के कारण आज aam aadmi party एक कहीं ना कहीं डूबती दिखाई दे रही है। कई ऐसे BJP नेताओं का प्रहार, देखिए सुबह से ही BJP नेता हमलावर हैं, कांग्रेस हमलावर है। आखिर कांग्रेस भी हमलावर इस बात पे है कि ED वही जगह क्यों जा रही है जहां पर भाजपा की सरकार नहीं है। मतलब देखिए ED पर भी कई गंभीर आरोप ये तमाम आईएनडीआईए गठबंधन के नेता लगाते नजर आ रहे हैं। दिनेश अरोड़ा का खुलासा हुआ और यहां फंस गए राज्यसभा सांसद sanjay singh, जो ये कह रहे थे कि हम कट्टर ईमानदार हैं, प्रधानमंत्री अदानी पर भाषण दे, प्रधानमंत्री जितने देश में गरीबी है, बेरोजगारी, उस पर भाषण दे, केवल बेचे जा रहे हैं, रेलवे बेच दिया गया, तमाम ये आरोप प्रधानमंत्री पर अभी अभी sanjay singh लगा रहे थे। sanjay singh देखिए पूरे aam aadmi party का मोर्चा संभाले बैठे हैं। आप सच मानिए तो कहीं ना कहीं सिसोदिया के जेल जाने के बाद sanjay singh इकलौते ऐसे सांसद हैं जो पूरा मोर्चा aam aadmi party का संभाले हुए हैं। इनके ऊपर कई ऐसी जिम्मेदारी aam aadmi party ने थोपी हुई है। अब इनकी गिरफ्तारी के बाद पूरी aam aadmi party की मुश्किलें बढ़ती दिखाई दे रही हैं। और यही इस वक्त की ब्रेकिंग News थी। राघव चड्ढा बौखला गए हैं। राघव चड्ढा कह रहे हैं पंद्रह महीनों से और पंद्रह महीनों से भाजपा एक तथाकथित शराब घोटाले की बात कर रही है, एक फूटी कौड़ी नहीं मिलेगी। और देखिए sanjay singh ने, sanjay singh के घर पर जो ED की तलाशी हुई उस पर एक बैनर लगा हुआ था, उस पर लिखा गया था फक्कड़ घर में ED का स्वागत है, मतलब फक्कड़ मतलब कुछ नहीं मिलेगा। देखने वाली बात होगी। फिलहाल तो शिकंजा कस लिया गया है। Manish Sisodia के पास से शायद कुछ ना कुछ तो मिला होगा जो आठ महीने से जेल में बंद है, कोर्ट रिहाई तक नहीं दे पा रही है। ये पूरा मामला था। राघव चड्ढा ने कहा फूटी कौड़ी नहीं मिली और अब यहां पर अगर कोई घोटाला होता है तो न जाने कितनी संपत्ति बरामद होती है। ये दिखाता है कि ये राजनीति से प्रेरित है। तो यही पूरी खबर। sanjay singh ED ने गिरफ्तार कर लिया राज्यसभा सांसद sanjay singh को शराब घोटाले में। अब ये शराब घोटाला का पैमाना बड़े दूर तक खुलेगा। इंतजार रहेगा आगे ED क्या और पूछताछ करेगी और ED क्या सबूत जनता को देती नजर आएगी। arvind kejriwal एक बार फिर से बयान देंगे कि भाजपा प्रधानमंत्री डर गई है और प्रधानमंत्री डर गए हैं, इसी वजह से ED छापेमारी कर रही है। आपकी राय जरूर हमें कमेंट में बताएं। आपका बहुत शुक्रिया।